Hello my dear students, how are you? So very good morning to all of you. मैं शशिकांत शर्मा आपका अपना s.k. sir neet vision Jaipur के इस बेहतरीन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और बच्चों, आज के इस video lecture में मैं morphology of flowering plant से एक बहुत ही छोटा लेकिन बहुत ही दमदार, नन्हा मुन्ना सा लेकिन बहुत ही दमदार, सशक्त और बहुत ही प्रभावशाली एक टॉपिक लेके आया हूं, types of flower on the basis of respective position of rest of floral whorls, calyx, corolla and androecium with respect to gynoecium. तो बच्चों, morphology का ये टॉपिक है और ये वो टॉपिक है जिसने इस बार neet 2020 में आपको दो क्वेश्चंस दिए हैं। दो क्वेश्चंस का मतलब आठ नंबर, और जनरली बच्चे morphology में या तो गलत कराते हैं या छोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो इस हिसाब से अगर मैं काउंट करूं तो दस नंबर का खेल है और एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी काउंसलिंग जारी है, जैसा कि आपको पता है, इतने फोन कॉल्स आ रहे हैं बच्चों के और बच्चे आ, मतलब आशा भरी नज़रों से एक तरह से आ, मतलब आ, उससे पूछ रहे हैं कि सर क्या होगा, मतलब हो सकता है क्या पॉसिबल, कॉलेज मिल जाएगा क्या। तो बच्चों, एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस केस में रटना मना है। morphology को आप रट नहीं सकते, जबकि ज्यादातर स्टूडेंट्स, मैक्सिमम स्टूडेंट्स morphology को रटते हैं। लेकिन बच्चों, जैसा कि अपनी मुहिम जारी है biology में against rattafication, so no rattafication, only concepts in biology, यहां रटना मना है। तो morphology biology का ही पार्ट है, तो इसको भी हम रटेंगे नहीं, इसको भी हम पूरी तरह से समझेंगे। और ये सेशन बहुत ही मजेदार होने जा रहा है। अगर आप morphology को रटते हो, अगर आप biology को रटते हो, तो आपको मेरे साथ बना रहना पड़ेगा इस video lecture में। और इस video lecture में पहले मैं कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा और उसके बाद कॉन्सेप्चुअल ट्रिक, कॉन्सेप्चुअल फंडों के साथ मैं आपको ये जितने भी एग्जाम्पल्स होते हैं morphology में, उनसे ही सबसे ज़्यादा डर लगता है कि सर इतने सारे एग्जाम्पल हैं morphology में, सर बहुत डर लगता है, उसके क्वेश्चंस गलत हो जाए, कितने सारे एग्जाम्पल याद करने पड़ते हैं। तो बच्चों, इसके जरिए मैं आपको थोड़ा बहुत आपको विश्वास हो जाएगा कि morphology भी पूरी तरह से कॉन्सेप्चुअल हो सकती है और कॉन्सेप्ट्स में ही उतारेंगे morphology को। तो हम ये मज़ेदार सेशन आज का स्टार्ट करते हैं और वीडियो में के लास्ट तक जाते जाते आप पूरी तरह से रटने का ये पुट खत्म हो चुका होगा और आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में ये पूरी तरह से टॉपिक चला जाएगा। सारे एग्जाम्पल्स एनसीईआरटी ने जितने दे रखे हैं उनसे भी कई सारे कई गुना एग्जाम्पल्स आपको बिना रटे अपने आप याद होंगे, ये मेरा यकीन है।
पूरी तरह से प्रैक्टिकल अप्रोच लेके अपन इसमें चलते हैं। तो स्टार्ट करते हैं मजेदार सेशन, तो बने रहिए मेरे साथ, मैं लेके चलूंगा नीट आपको नीट के उस पार, आपके डिजर्विंग मेडिकल कॉलेज में, आपके ड्रीम मेडिकल कॉलेज में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन बच्चों। इलेवेंथ एनसीईआरटी से biology का ये बहुत ही शानदार सा जानदार सा टॉपिक जिसने अपनी इंपॉर्टेंस 2020 neet 2020 में दिखा दी। हालांकि neet 2020 2020 नहीं रहा, ये बहुत लंबा साल हो गया है, ठीक है ना, ये तो टेस्ट मैच से भी ज़्यादा लंबा हो चुका है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। मेन टॉपिक पे एंट्री करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बेस बता देता हूं। आपको पता है कंप्लीट फ्लावर जो होता है, उस कंप्लीट फ्लावर में वास्तव में चार फ्लोरल हॉल होते हैं, ये आपको पता है, ठीक है ना। फोर फ्लोरल हॉल होते हैं, क्लियर है। और वो फोर फ्लोरल हॉल जो हुए हैं उनमें से सबसे पहले जैसे मैं बात करूं आपको, ये थैलेमस वाला पार्ट, ठीक है ना, ये थैलेमस वाला पार्ट, और इस थैलेमस पर नोड इंटरनोड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। मॉडिफाइड शूट की फॉर्म होती है ये, उस पर नोड वाले पार्ट पर ये फ्लोरल लीव्स निकलती हैं, उन्हीं के ग्रुप को फ्लोरल हॉल बोल देते हैं। तो ये सबसे आउटर मोस्ट फ्लोरल हॉल जो होता है बच्चों, वो कौन सा होता है, कैलिक्स होता है। ये आपको पता है, इसको डिनोट करते हैं हम के से। आउटर मोस्ट फ्लोरल हॉल है जो ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स दिखाई देती हैं। इसके अलावा दूसरा जो होता है वो होता है बच्चों कोरोला, ठीक है ना। कोरोला को हम डिनोट करते हैं किससे, सी से, ये भी आपको पता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो आ जाता है बच्चों वो आ जाता है कौन सा, एंड्रोसियम, ठीक है ना। एंड्रोसियम को हम डिनोट करते हैं ए से, ठीक है। और सबसे इनरमोस्ट जो फ्लोरल हॉल होता है ये होता है बच्चों गायनोसियम, ठीक है ना, गायनोसियम फीमेल सेक्स ऑर्गन, और इसको हम डिनोट करते हैं बच्चों किससे, जी से, आपको पता है। अब कैलिक्स की यूनिट जो है वो वास्तव में कौन सी है, सेपल है, ये आपको पता है। कोरोला की यूनिट जो होती है वो क्या होती है, पेटल होती है, कलरफुल। इसके अलावा एंड्रोसियम की यूनिट जो होती है वो क्या होती है बच्चों, वो स्टामेन होती है, ये भी आपको पता है। गायनोसियम की यूनिट जो होती है वो क्या होती है, कार्पल होती है या फिर पिस्टिल होती है, ठीक है ना, ये पिस्टिल या फिर कार्पल, ये आपको पता है, कार्पल या पिस्टिल होती है। तो ये चार फ्लोरल होल होते हैं, अगर एक भी मिसिंग है तो वो इनकम्प्लीट फ्लावर होगा। जैसे यूनिसेक्सुअल फ्लावर होते हैं वो उनमें वास्तव में एक ही सेक्स ऑर्गन होता है, या तो एंड्रोसियम ही होता है या फिर गायनोसियम वाला पार्ट होता है, तो वो वास्तव में इनकम्प्लीट फ्लावर ही होता है, ठीक है ना, ये आपको पता है। अब हमारा जो टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है वो कौन सा स्टार्ट होने जा रहा है, types of flower, ठीक है ना। Types of flower, कई तरह के फ्लावर्स होते हैं, अब वो कौन कौन से टाइप को होते हैं ध्यान रखना। biology में जब भी टाइप की बात आ जाए बच्चों, बेसिस दिमाग में लाओ, किस बेसिस पर उन फ्लावर्स के टाइप को डिफाइन किया जा रहा है। तो बेसिस अगर आपने दिमाग में ले लिया ना, तो उसके बाद में अपने आप कौन कौन से टाइप हैं वो दिमाग में स्टिक कर जाएगा अपने आप, ठीक है ना। और लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाएंगे ये सारी चीजें, ठीक है। थोड़ा तरीका है साइंस में, उस हिसाब से आप आगे बढ़ो। तो देखिए types of flower में किस बेसिस पर लिया गया है, तो उसका बेसिस मैंने क्या बताया था, बेसिस था वास्तव में कि गायनोसियम वाला जो पार्ट है, ये, ये आप गायनोसियम देख पा रहे हो, ठीक है ना, ये गायनोसियम वाला पार्ट है, ये इसका बेसल बल्ज पार्ट है जिसको हम क्या नाम देते हैं बच्चों, ओवरी नाम देते हैं, ठीक है ना बात। इसी में होते हैं वो ओव्यूल जो प्लेसेंटा से अटैच होते हैं, ये आपको पता है, ठीक है ना। अब वास्तव में इस गायनोसियम या पिस्टिल इसकी यूनिट जिसको बोलते हैं, या फिर थैलेमस पर प्रेजेंट ओवरी के रिस्पेक्ट में रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल के, सी और A, these are called rest of floral whorl, ठीक है ना। इन रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल की क्या पोजीशन है उसके बेसिस पर फ्लावर्स तीन टाइप के होते हैं, तीन तरह के फ्लावर्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं, तो बेसिस अपन ने जो लिया है वो कौन सा लिया है बच्चों, बेसिस लिया है position of calyx, corolla and androecium, ठीक है ना। और कैलिक्स, कोरोला और एंड्रोसियम को मैं क्या बोल रहा हूं बार बार में, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल। किसके अतिरिक्त चल रहे हैं, गायनोसियम के अतिरिक्त चल रहे हैं, ठीक है ना बात। In respect of the ovary on thalamus, ठीक है ना, थैलेमस पर ओवरी के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तीन तरह के फ्लावर्स होते हैं वास्तव में, कौन कौन से होते हैं देखो जरा। सबसे पहला hypogynous flower, दूसरा हम पढ़ने जा रहे हैं कौन सा, perigynous flower, और तीसरा पढ़ने जा रहे हैं बच्चों epigynous flower, ठीक है ना। क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, क्या क्या इनके एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स को किस तरह से अपन को, अ, मेमोराइज करना है, किस तरह से अपने आप, अ, ये कॉन्सेप्ट्स के साथ स्टिक होंगे, तो बने रहिए मेरे साथ, ठीक है ना। एक एक करके हम इसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं, सबसे पहला है अपना hypogynous flower. बच्चों biology की खूबसूरती मैंने आपको बार-बार हर video lecture में बताई है कि biology की खूबसूरती इसके शब्दों में छिपी हुई है, इसकी टर्मिनोलॉजी में छिपी हुई है, क्योंकि इनकी सारी टर्म जो है वो या तो ग्रीक टर्म या फिर लैटिन टर्म से ली है, ठीक है ना। बोथ आर डेड लैंग्वेजेस और वो स्पीकिंग लैंग्वेज नहीं है, थ्रू आउट द वर्ल्ड उनको कहीं पर भी बोलचाल की भाषा में यूज नहीं किया जाता है। इसका फायदा साइंस को क्या मिलता है कि वास्तव में टर्म्स का जो मीनिंग बुक में लिखा हुआ है, रिटर्न है, वही meaning throughout the world circulate होता है, कहीं पे भी प्लेस टू प्लेस इनका मीनिंग चेंज होने के चांस नहीं बनते हैं। तो इन टर्मिनोलॉजी को पकड़ना आप सीखो बच्चों। अगर ये टर्म्स पकड़ना सीख गए ना तो ये बात मान लो आप कि biology का आधा काम खत्म हो जाएगा, biology आधी आपकी गिरफ्त में आ चुकी होगी, ठीक है ना। उसके बाद में कॉन्सेप्ट्स और लग गए साथ में तो सारा कुछ क्लियर है। और 360 आउट ऑफ 360 जो अपनी मुहिम है वो बिल्कुल 100% ये यकीन के साथ मैं बोल सकता हूं कि 360 में से 360 नंबर आप biology में आसानी से पा सकते हो, ठीक है। तो उसी मुहिम का, का हिस्सा आप बनते रहिए, बने रहिए आप मेरे साथ। एक एक करके मैं बात कर रहा हूं। तो ग्रीक टर्म जैसे मैं बताऊं तो यहां पे हाइपो का मतलब जो होता है ना बच्चों, हाइपो का मतलब होता है बिलो, हाइपो का मतलब क्या होता है? बिलो। किसके बिलो, किसके नीचे? ये गाइनस टर्म आई तो गाइनोसियम के नीचे। किसके नीचे? गाइनोसियम के नीचे। इसका मतलब है रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल गाइनोसियम के नीचे से निकलेंगे। गाइनोसियम बोले तो पिस्टल के नीचे से बोल दो, या फिर पिस्टल की ओवरी के नीचे से जब रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकलते हैं तब इस फ्लावर को क्या नाम दे दिया जाता है बच्चों? hypogynous flower नाम दे दिया जाता है। समझ रहे हो बात को? कोई समस्या? और इस hypogynous flower का सिंबल, morphology में सिंबल्स अपन, अ, देखते हैं, फ्लोरल फॉर्मूला बनाने में इनका यूज भी करते हैं। तो इसका सिंबल वास्तव में कौन सा बन जाता है? गाइनोसियम को तो जी, जी से डिनोट कर देते हैं, ठीक है ना। रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल को एक लाइन से डिनोट करते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन से। उस लाइन को उसके नीचे से निकले ना तो गाइनोसियम तो ये मान ले, ठीक है ना, और उसके नीचे से जब रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकलेंगे तो ये वास्तव में हो जाता है इसका सिंबल hypogynous flower को। या फिर अभी अपन देखते हैं तो सीधे सीधे मैं बात कर रहा हूं, यहां पे जैसे समझ सकते हो आप, देखो ये ओवरी वाला पार्ट, ये ओवरी वाला पार्ट, ये पूरी पिस्टल वाला पार्ट है, ठीक है ना, और इसके नीचे से रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकले हैं। ये कैलिक्स है, ये कोरोला है, ये एंड्रोसियम है। तो रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल वास्तव में कहाँ है? इस ओवरी के नीचे से राइज होते हैं, तब ये फ्लावर hypogynous होता है। अब मेरे को एक बात बताओ बच्चों, एक बात बताओ कि अगर बाकी के सारे rest of floral whorl androecium, gynos, ये एंड्रोसियम, कोरोला और कैलिक्स वास्तव में इसके नीचे से निकल रहे हैं, तो ओवरी कहाँ गई? ओवरी ऊपर गई। और ऐसे ओवरी ऊपर की पोजीशन वाली जो ओवरी होती है उसको बोलते हैं superior ovary. क्या नाम देते हैं? सुपीरियर। इसका मतलब फ्लावर तो कैसा है? hypogynous flower है, और ओवरी किस तरह की है? superior ovary है। समझ में आई बात? ओवरी कैसी है? superior ovary. क्लियर है अपन? ठीक है ना। तो देखना जरा डेफिनेशन देख लेते हैं। The gynoecium occupies the highest position, ठीक है ना। गाइनोसियम की तो पोजीशन कहाँ है? हाईएस्ट पोजीशन, वो तो सबसे ऊपर की पोजीशन पे है। While the other parts calyx, corolla और androecium are situated below it, उसके नीचे सिचुएटेड होते हैं, उसके नीचे से राइज होते हैं, ठीक है ना। इस केस में वास्तव में, इस केस में the ovary in such case, in such flowers is said to be superior. Ovary कैसी होगी बच्चों? superior ovary होगी। कोई दिक्कत है? तो ओवरी superior, flower hypogynous. आ रही है बात समझ में? एनी प्रॉब्लम, एनी दिक्कत? नो दिक्कत, ठीक है ना। तो अब सुनो जरा बच्चों, इसमें आजकल थोड़े से स्मार्ट तरीके से कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो उसमें ऐसा पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा फ्लावर होता है जिसमें वास्तव में, अ, ये एंड्रोसियम जो होता है वो सुपीरियर होता है, या एंड्रोसियम जो होता है वो inferior होता है। अब एंड्रोसियम inferior पूछ रहा हूं मैं, एंड्रोसियम inferior है, एंड्रोसियम inferior तो इस केस में ही है, ओवरी से नीचे, मतलब एंडोसियम जहां ओवरी से नीचे निकलता है, ठीक है ना। तो एंडोसियम तो इस केस में इंफीरियर है, लेकिन ओवरी क्या है, सुपीरियर है। तो घुमा फिरा के ऐसे भी क्वेश्चन, सिली मिस्टेक्स होती हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे दिमाग में ऐसे नहीं, क्योंकि एनसीईआरटी लैंग्वेज तो अपन को दे रखी है गाइनोसियम से रिलेटेड, ठीक है ना, ओवरी से रिलेटेड, और उसने पूछ दिया एंड्रोसियम से, तो गड़बड़ नहीं करना है, ठीक है ना। हर तरीके से तैनात रहना, हर तरीके से तैयार रहना है, कैसा भी, चाहे सिंपल से सिंपल क्वेश्चन आ जाए, चाहे टिपिकल से टिपिकल क्वेश्चन आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। कॉन्सेप्ट्स अगर आपके साथ हैं, ठीक है ना, तो आप बिल्कुल इतने ही दमदारी से आप आंसर कर पाओगे, ठीक है ना। तो समझ में आ गया कॉन्सेप्ट। और इसके फिर एग्जाम्पल्स है, मेन morphology का तो खेल ही पूरा एग्जाम्पल्स के ऊपर टिका है, लेकिन एग्जाम्पल से डरना मना है, ठीक है ना। अपन देखेंगे एग्जाम्पल्स को एक एक करके चुटकियों में क्लियर करेंगे, पूरी morphology को, पूरी biology को, ठीक है ना, एक एक टॉपिक को अपन बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर करके करते हुए चलेंगे कॉन्सेप्चुअल लेवल पे, ठीक है। तो इसके देखिए जरा एग्जाम्पल्स, वास्तव में मस्टर्ड, चाइना रोज और ब्रिंजल इसके एग्जाम्पल हैं बच्चों। अब बोला तो इसमें अभी तो रटना ही पड़ा ना, ठीक है ना, तो नहीं रटने तो नहीं दूंगा। तो देखो जरा अब इसके एग्जाम्पल्स को किस तरह से मेमोराइज करना है, किस तरह से आपको कॉन्सेप्ट्स के साथ अटैच करवाना है, ठीक है ना। तो एक एक करके इसके एग्जाम्पल देखें जरा। देखिए मस्टर्ड, मस्टर्ड सरसों आपने देखी है, सरसों के फ्लावर्स भी देखे होंगे, येलो कलर के जो फ्लावर्स आते हैं ना, और मधुमक्खियों को तो बड़ा पसंद होता है येलो कलर, आपको पता है। दूसरा ब्रिंजल, ठीक है ना, और तीसरा जो है वो है चाइना रोज, ठीक है। तो अब देखिए जरा, मैं एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ आपको मैं आ, आगे बढ़ाता हूं। सबसे पहले मैं बात करता हूं ये चाइना रोज, बिल्कुल ताजा ताजा तोड़ के लाया हूं आपके लिए, ठीक है ना। अब तोड़ना तो नहीं चाहिए था, लेकिन आपके सिलेक्शन का सवाल है, ठीक है ना। नीट में सेलेक्ट जो करवाना है तो हर संभव कोशिश मैं करूंगा आपके लिए, ठीक है ना। बस आपको साथ देते रहना दमदारी से, और बिल्कुल यकीन मानो आपके लिए अपन, आप एक स्टेप आगे बढ़ो, दस स्टेप आगे जाने की हमारी हिम्मत है, और उसी में अपन को खुशी भी लग, महसूस होती है कि आप अच्छे से अच्छे मेडिकल कॉलेज को प्राप्त करें। तो देखिए जरा बच्चों, ये थोड़ा सा जूम करके मैं इसका कॉन्सेप्ट आपको दिखाता हूँ, हल्का सा zoom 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 zoom, yes it's enough, blur हो गया, ये हो गया, सही है कि और थोड़ा सा जूम करूं, और जूम करूं, चलो ये लो, यस, ठीक है ना। चलो तो सुनिए जरा बच्चों, देखो इसमें ये वाले पार्ट आप देख पा रहे हो, ये वाले पार्ट, ये ध्यान रखना चाइना रोज मालवेसी का मेंबर है, मालवेसी फैमिली का। और मालवेसी फैमिली की एक खास बात होती है बच्चों कि इसके कंप्लीट फ्लावर में पांचवा, सबसे कैलिक्स के भी बाहर एक पांचवा फ्लोरल हॉल होता है जिसको हम बोलते हैं एपिकैलिक्स। क्या नाम देते हैं बच्चों इसको? एपिकैलिक्स बोलते हैं, समझ रहे हो बात को। और एपिकैलिक्स के बाद ये पूरा पूरा पार्ट जो आप देख रहे हो, ये ग्रीन ग्रीन कलर का जो पार्ट आप देख रहे हो, ठीक है ना, ये वाला, ये वाला ग्रीन, एक तो ये वाले हो गए, ठीक है ना, ये तो एपिकैलिक्स है छोटे छोटे से जो दिख रहे हैं, और ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो पूरा बड़ा ग्रीन कलर का, ये वास्तव में क्या होता है, ये होता है कैलिक्स, ठीक है ना। और ये एक्चुअल में ये वाले पार्ट कौन से आ गए, ये पेटल्स आ गए, ठीक है ना। इसके बाद में देखो जरा यहाँ पे ये जो आपको येलो येलो कलर के आपको ढेर सारे ये दिख रहे हैं, ये एंथर्स हैं, और इनके फिलामेंट पता है फ्यूज हो चुके हैं, और फ्यूज होके इन्होंने एक स्टेमिनल ट्यूब बना रखी है, अपन और ये डिस्कस किया है, ठीक है ना, इसने इन्होंने स्टेमिनल ट्यूब बना रखी है, ठीक है। और गायनोसियम का जो पूरा की पूरा स्टिग्मा वाला पार्ट है, ये देखो स्टिग्मा सबसे ऊपर की तरफ, ये वाली जो आप ऊपर ही ऊपर टिप देख रहे हो, ये गायनोसियम वाला पार्ट, यहाँ पे भी देख सकते हो। अच्छा यहाँ पे मैं बताता हूँ, इसमें डायग्राम में भी जो बोर्ड पे है उसमें भी मैं बताऊंगा आपको, लेकिन अभी इस, आप इसको देखो, अभी ये आसानी से आप दिख रहा है, देखो ये वाला पार्ट, ये स्टिग्मा वाले पार्ट है, और इसने स्टाइल को पूरी तरह से स्टेमिनल ट्यूब ने क्या कर रखा है, कवर कर रखा है। तो ये लंबी सी क्या होती है, ये देखो ये लंबी सी स्टेमिनल ट्यूब है, तो ये स्टेमिनल ट्यूब है, ध्यान रखना इसको अच्छे से, ठीक है ना। इसका मतलब है कि गायनोसियम ने तो सबसे ऊपर की पोजीशन ले रखी है, तो वो तो सुपीरियर है, और सारे के सारे फ्लोरल जो हॉल्स हैं, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल्स, चाहे वो एपिकैलिक्स हो, कैलिक्स हो, ठीक है ना, कोरोला हो या एंड्रोसियम हो, सब कहाँ से निकल रहे हैं, इसके नीचे से निकलते हैं, ठीक है ना, सब इसके नीचे से निकलते हैं। और ये वास्तव में इसलिए कौन सी पोजीशन, ये superior ovary हो गई और फ्लावर हो गया बच्चों hypogynous flower, चाइना रोज गुड़हल जिसको अपन नाम देते हैं, हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस जिसको हम नाम देते हैं, ठीक है ना। तो ये चाइना रोज, इसके और भी ढेर सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, ध्यान रखना बच्चों। morphology के लिए मैं आपको बात बता दूं, तीन तो अपन को फैमिलीज के डिस्क्रिप्शन दे रखे हैं, फैबेसी, सोलेनेसी और लिलिएसी, ठीक है ना, उनको तो कवर करना ही है। क्रूसीफेरी का आपको वास्तव में जो दे रखा है फ्लोरल फार्मूला और फ्लोरल डायग्राम अपन को दे रखा है, उसको भी कंसीडर करते हैं। और एक जगह जगह जिसने टांग फंसा रखी है वो है मालवेसी फैमिली, जिसका चाइना रोज आपने ये दे, दे रखा है, चीनी गुलाब, है ना, ये आपने फ्लावर देखा है। और अगर ये फ्लावर नहीं भी देखा हो तो आप भिंडी को याद रख लो, भिंडी से कॉन्सेप्ट्स काम चल जाएंगे अपने, ठीक है ना बात, उसको याद रखो आप भिंडी को, रह जाएगा याद, क्लियर है पॉइंट। तो इसमें ये चाइना रोज का hypogynous flower है, क्लियर है, ये अपन को एनसीईआरटी ने दे रखा है, रख दूं मैं इसे, ठीक है ना। उसके बाद में दूसरा ये ब्रिंजल।
ठीक है ना, ब्रिंजल। बोला यार ये फ्लावर थोड़ी है कोई, लेकिन बच्चों ब्रिंजल क्या, ब्रिंजल फ्रूट है। बोला सर फ्रूट का के लिए वेजिटेबल है, इसको कोई वैसे खाते हैं क्या? हाँ, तो फ्रूट की दूसरी ये कैटेगरी होती है, फ्रूट के कैटेगरी है, ये तो अपन ने बना रखे हैं, ठीक है ना, कॉमर्शियल वैल्यूज के हिसाब से अपन ने बना रखे हैं। बाकी ये भी क्या है, फ्रूट है। हर कोई फ्रूट जो है वो ओवरी से ही मैच्योर होकर बनता है, और ये भी ओवरी से ही मैच्योर होकर बना है, ठीक है ना, तो ये फ्रूट है वास्तव में। क्लियर पॉइंट भाई। सोलेनेसी का मेंबर ब्रिंजल, टमाटर, मिर्च, ठीक है ना, सब सोलेनेसी के मेंबर हैं। अब देखो जरा बच्चों, ये फ्रूट बनता क्या है, मैच्योर ओवरी को ही हम क्या बोलते हैं, फ्रूट बोलते हैं। इसका मतलब फ्लावर के टाइम पर ये क्या रही है, ये ओवरी रही है, ये आपको पता है, ठीक है ना, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, ठीक है ना। अपने मोदी जी के पिछले जो कार्यकाल रहा है उसमें स्मृति ईरानी शिक्षा मंत्री रही है, उसकी, उसका एक वास्तव में बढ़िया सा एक शानदार सी वो आता था सीरियल, ठीक है ना, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, तो वहां से अपन उठाते हैं स्मृति ईरानी जी का ये कॉन्सेप्ट। ये सासू माँ है, फ्रूट जो है वो अब सासू माँ है, लेकिन पहले कभी बहुरानी रहा है, ठीक है ना। तो वास्तव में सेम ऐसे ही अब जो फ्रूट है वो पहले फ्लावर के टाइम पर क्या रहा है, ओवरी रहा है, बस उसी में ग्रोथ हुई है, ठीक है ना, उसी में ग्रोथ हुई है और उस ग्रोथ के जरिए वास्तव में फ्लैशी हो गया है और ये कंप्लीट फ्रूट बन गया है, लेकिन पहले ये ओवरी था, ठीक है ना। अब सुनो जरा, इसका मतलब इस फ्रूट के नीचे ये green green leaf like structure देख रहे हो आप, ये green green leaf like structure clear आप देख पा रहे हो, ठीक है ना। ये वास्तव में पता है क्या है, ये है परसिस्टेंट कैलिक्स। परसिस्टेंट क्यों बोला, क्योंकि यार कैलिक्स तो फ्लावर का पार्ट होता है और ये फ्रूट तक चले आए, इसका मतलब चिरलग्न है, लंबे समय तक जुड़े रहने वाले हैं, तो परसिस्टेंट कैलिक्स होते हैं। सोलेनेसी की एक खास बात, एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे ये है, सोलेनेसी के मेंबर चाहे टमाटर ले लो, चाहे मिर्च ले लो, चाहे ब्रिंजल ले लो, चाहे धतूरा ले लो, इनको बता रहा हूं मैं आपको सबको, ठीक है ना। इन सब में ये वास्तव में परसिस्टेंट कैलिक्स लगे हुए हैं, ये सोलेनेसी की खास बात है। ये भी क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना बात, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो बच्चों फ्रूट के नीचे रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहा है, समझ रहे हो बात को, फ्रूट के नीचे बोले तो ओवरी के नीचे से रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहे हैं, इसका मतलब फ्लावर कैसा हो गया, हाइपोगाइनस, और ओवरी कैसी हुई बच्चों, सुपीरियर हुई कि नहीं हुई, ठीक है ना। तो कहीं नहीं रटना, फ्रूट तो आपने ज्यादातर देखे हैं, फ्लावर नहीं देखे तो फ्रूट तो ज्यादातर देखे हैं मैं समझता हूं, ठीक है ना। तो फ्रूट से निकाल लो कॉन्सेप्ट, क्योंकि सास भी कभी बहुत ही से, ठीक है ना बात। तो एक कॉन्सेप्चुअल ट्रिक आपको दे रहा हूं, कॉन्सेप्चुअल फंडा आपको दे रहा हूं, ठीक है ना, जो कहीं आपको सुनने को नहीं मिलेगा, यूट्यूब चैनल पे तो कतई नहीं मिल रहा, ठीक है ना। morphology को बस रट रहे हैं बच्चे जबरदस्त तरीके से, लेकिन यहां रटना मना है, तो पूरी तरह से आप कॉन्सेप्ट्स को लेके चलो, बिल्कुल समझ में आ गया। बैंगन तो आपने देखा है, मिर्च आपने देखी है, टमाटर आपने देखा है, बस उन्हीं को तो बाहर से देखना है। अब जब भी कभी सब्जी खाओ तो खाने से पहले मम्मी से बोला मम्मी इसको पहले दो, बोला क्या कर रहा है, बोला कॉन्सेप्ट निकालेंगे इसमें से, morphology देखनी है इसकी, ठीक है ना बात। तो बस डेली जो प्रैक्टिकल अप्रोच है, डेली यूज की चीजों से ही अपन morphology को तो वैसे ही क्लियर कर देंगे। जब भी कोई भी प्लांट देख रहे हो तो थोड़ा सा देखो उसकी लीव्स किस तरह की हैं, ठीक है ना। वास्तव में लीव्स के आसपास कोई चीज लगी हुई है क्या, एक्सिलरी बड और वो टर्मिनल बड वगैरह, वो ढेर सारे, वो सब कुछ morphology तो है यार। प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स जो हैं वो किस तरह से अटैच रहते हैं, किस किस शेप के होते हैं, ठीक है ना, ये सब कुछ morphology में ही शामिल होता है, ठीक। तो वहीं से निकाल रहे हैं अपन कॉन्सेप्ट्स। तो अच्छा ये ध्यान रखना, एक और बड़ा कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स के में कि ये ब्रिंजल, अब मेरे को ये फ्रूट जो होता है जिधर से अटैच रहता है, ये उसका वास्तव में कौन सा पार्ट है, ये प्रॉक्सिमल पार्ट है कि डिस्टल पार्ट है, मेरे को बताओ। क्वेश्चन आ चुका है एंड्रोसियम के लिए, हाँ। अब मैं इसके लिए पूछ रहा हूं, प्रॉक्सिमल पार्ट, इसका बेसल पार्ट प्रॉक्सिमल पार्ट है कि डिस्टल पार्ट है। तो बच्चों ध्यान रखना, जिधर से अटैच होता है हमेशा उसका वो बेसल पार्ट होता है और वो प्रॉक्सिमल पार्ट होता है, ठीक है ना। और डिस्टल एंड कौन सा हो गया इसका, एंटीरियर पार्ट, ये टिप की तरफ। अब चाहे इसको ऐसे लटका दो, चाहे इसको ऐसे लटका दो, कभी भी बेसल पार्ट या प्रॉक्सिमल पार्ट, इनमें ये चेंजेस थोड़ी हो सकेंगे। कभी भी वास्तव में सिर कभी पैर थोड़ी बोल दोगे, अपन उल्टा लटक जाए तो सिर को पैर बोलोगे क्या, नहीं बोल सकते ना। तो बस वही कॉन्सेप्ट है, वो स्टिक रहना है। ये बेसल पार्ट और यही इसका प्रॉक्सिमल पार्ट है, मतलब प्लांट की तरफ, ये प्लांट से अटैच है तो प्लांट की तरफ वाला जो पार्ट है वो प्रॉक्सिमल पार्ट है, और जो दूर जा रहा है प्लांट से वो कौन सा पार्ट होगा उसका, किसी भी चीज की मैं बात कर रहा हूं प्लांट में, वो डिस्टल एंड होगा उसका। समझ रहे हो बात को? तो ध्यान रखना बच्चों। तो इसके बेसल पार्ट पर वास्तव में रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल लगे हुए हैं, इसलिए hypogynous flower और superior क्या है, ओवरी का केस है। क्लियर है फंडा, कोई समस्या? अब अपन इनके डायग्राम भी देखते हैं। देखो टमाटर भी सोलेनेसी फैमिली का है, टमाटर भी देख लो जरा, ये देखो टमाटर में भी ये इसका यहां से अटैच रहता है डंठल से, ठीक है ना, यहां से अटैच रहता है। क्लियर है पॉइंट? अब इसके ये जो ग्रीन ग्रीन लीव्स आप देख रहे हो, ये परसिस्टेंट कैलिक्स आप देख रहे हो, इसका मतलब उसके बेसल पार्ट पे परसिस्टेंट कैलिक्स है, फ्रूट गया ऊपर, फ्रूट ऊपर है, ऊपर की पोजीशन है, ये ऊपर है, बोला सर नीचे तो कर रखा है, अरे मैंने बताया ना अभी, ये बेसल पार्ट है, ये प्रॉक्सिमल पार्ट है, ये एंटीरियर, ये वास्तव में दूर का, ठीक है ना, डिस्टल एंड होता है। तो ये ऊपर की तरफ, ये वाला पार्ट ऊपर गया और नीचे से इसके क्या निकल रहे हैं, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहे हैं। तो ये भी कैसा हुआ बच्चों, hypogynous flower से डेवलप हुआ हुआ टमाटर। मारो गोली, पूरी सोलेनेसी फैमिली गई ना, ब्रिंजल को सोलेनेसी फैमिली से रिलेट कर दो, टमाटर को, मिर्च को, सबको सोलेनेसी में। मिर्च में भी देख लो जरा, मिर्च में आपको बता देता हूं, टेंशन मत लो, सबको मैं लाया हूं। यहाँ पे देखो मिर्च में ये आपको ये ये छोटा छोटा सा ये ग्रीन है ना, ये वाला पार्ट दिख रहा है ना, ये अटैच रहता है, ये वास्तव में परसिस्टेंट कैलिक्स होते हैं इसके। क्लियर है भाई पॉइंट? तो ये hypogynous flower से डेवलप हुए हैं सारे के सारे, ठीक है। कोई समस्या? आ, एक और है सोलेनेसी का ही, ये देखो धतूरा, देखा धतूरा, ये फ्रूट है, लेकिन फ्रूट का मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया है, अब आप गड़बड़ नहीं कर सकते, ठीक है ना, गड़बड़ नहीं कर सकते। ये वाला पार्ट, ये तो फ्रूट गया, फ्रूट के नीचे से ये वास्तव में persistent rest of floral whorl का केस बन गया, इसका मतलब ओवरी गई, ये पहले कभी ओवरी थी, ठीक है ना, ओवरी ही ग्रोथ लेके फ्रूट में कन्वर्ट हुई है। क्लियर है वही पॉइंट? तो hypogynous flower है और सुपीरियर क्या था, क्या है, ओवरी है, कोई दिक्कत है? इसका फ्लावर भी है लेकिन मुरझा गया है यार ये, ठीक है ना। <laughs> मैंने सुबह इसको कलेक्ट किया था, मॉर्निंग वॉक के टाइम पर इसको कलेक्ट करके लाया था, फ्रिज में रखा तो था लेकिन इसकी हालत पतली हो गई भाई, ठीक है ना। तो ये देखो, लेकिन इसमें क्लियर पता चल रहा है कि ये वाले पार्ट में तो ये ये तो पेटल वाला पार्ट है और इसके अंदर इसमें एंडोसियम गाइनोसियम वाले पार्ट है। ये देखो, ये एंडोसियम में ये ये देख रहे हो, ये तो स्टामेंस, ये स्टामेंस है और इसके गाइनोसियम देखो, ये वाला पार्ट इसका गाइनोसियम का दिख रहा है अकेला छोटा सा, और ये देखो ये सारे, ये सब स्टामेंस देख रहे हो आप, ये वाले स्टामेंस हैं, और ये इसका अकेला वाला पार्ट जो आप देख रहे हो, ये ये इसका क्या है, ये वाला पार्ट, ये गाइनोसियम वाला पार्ट, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे आपको क्लियर कट ये ग्रीन पार्ट दिख रहा है, तो गाइनोसियम के नीचे से ये लगा हुआ रहता है, इसी से नीचे से ही निकल रहे हैं सारे के सारे रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल, ठीक है ना। तो ये वास्तव में धतूरा फ्रूट बन गया, इसी से बना है फ्रूट, समझ रहे हो आपको? तो ये भी hypogynous flower का ही केस बना है बच्चों, ठीक है ना बात, कोई दिक्कत? तो अब मैं आ जाता हूँ, इसको जूम को सेट कर देता हूँ ताकि कॉन्सेप्ट अपन बोर्ड पे अब देख पाए, ठीक है ना। तो आ जाइए जगह पर। तो देखो जरा एक एक करके अपन इसमें से मैं बता देता हूँ। सरसों में भी पता है, सरसों की फली जो होती है ना, इसमें भी छोटा पीछे से पीछे इसके बेसल पार्ट में छोटा छोटा सा ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर्स हल्की सी दिखती हैं, ठीक है ना। तो ये भी वास्तव में क्या है, ओवरी सुपीरियर हो गई, hypogynous flower हो गया। बैंगन में क्लियर कट बता ही दिया आपको, ये परसिस्टेंट कैलिक्स वाला पार्ट है, ठीक है ना, इसके बेस पार्ट पे लग रहा है तो ओवरी सुपीरियर का केस है और hypogynous flower हो गया, ठीक है ना। चाइना रोज का आपको बता दिया है। देखो ये है स्टेमिनल ट्यूब इसमें, है ना, ये क्या बोलते हैं इसको बच्चों, स्टेमिनल ट्यूब। इसका पूरा डिस्क्रिप्शन अपन देखेंगे, ठीक है। और ये वास्तव में ये जो आप देख पा रहे हो ये क्या है, ये है इसकी स्टिग्मा। और वास्तव में पता है इसकी स्टाइल को इस स्टेमिनल ट्यूब ने पूरी तरह से कवर कर रखा है बच्चों, ठीक है ना। तो ये चाइना रोज तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा मैं समझता हूं। बढ़े आगे, ठीक है ना, हो गया पूरी तरह से क्लियर, बढ़े आगे। तो देखिए जरा नेक्स्ट अगला जो फ्लावर का टाइप है वो है perigynous flower. अब बच्चों perigynous मैंने बताया जैसे टर्मिनोलॉजी को पकड़ना है, पेरी का मतलब जो होता है वो पेरीफेरी का केस बनता है, पेरी का मतलब पेरीफेरी, ठीक है ना। इसका मतलब है कि थैलेमस थैलेमस की पेरीफेरी पे ही रिम वाले पार्ट से ऑलमोस्ट सेम हाइट से ही वास्तव में सारे के सारे क्या निकलेंगे, ये फ्लोरल हॉल्स निकलेंगे, ठीक है ना। तो इस केस में क्या होता है, देख तो गायनोसियम की पेरीफेरी से ही निकल रहे हैं। इसका मतलब है कि ये देखो जरा, ये थैलेमस वाला पार्ट है और इस थैलेमस की ये रिम वाला पार्ट है, यहां पे ये, ये रिम वाला पार्ट, ठीक है, इसी से रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकले। अब इस केस में ओवरी ना ही तो पूरी तरह से ऊपर है, ना ही पूरी तरह से बच्चों कहां है, नीचे है, ठीक है ना। तो क्या बोले कि आधी ऊपर है आधी नीचे है, हाफ इंफीरियर बोल दूं, ठीक है ना। तो एनसीईआरटी ने इसको हाफ इंफीरियर बोला, हाफ इंफीरियर नहीं है तो हाफ सुपीरियर आप बोल सकते हो, लेकिन हाफ इंफीरियर दे रखा है एनसीईआरटी ने तो वो कंसीडर है। लेकिन ठीक है ना, जैसे भाई सीधी सी बात है, पानी से अगर आधा गिलास भरा हुआ है, ठीक है ना, तो उसको आधा खाली भी बोल सकते हैं, लेकिन एटीट्यूड का फर्क आ जाता है बस, इंपॉर्टेंट ये है। पॉजिटिव एटीट्यूड होता है जब हम बोलते हैं कि ये आ, पानी का गिलास आधा भरा हुआ है, ठीक है ना, और आधा बाकी है बस, ठीक है ना, ये पॉजिटिव एटीट्यूड होता है। जैसे कि कोई भी स्टूडेंट का आधा कोर्स अगर कंप्लीट हो चुका है तो आधा तो कंप्लीट हो, हो चुका, आधा और बाकी है बस, उसको और करना है, नीट को जबरदस्त तरीके से फोड़ना है इस बार, ठीक है ना बात। लेकिन वहीं दूसरे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अभी तो आधा सिलेबस बाकी है, अभी क्या होगा, हाँ बोला सर सिलेबस कब होगा, आधा बाकी है अभी तो। अबे आधा तो पूरा हो गया, उसको कवर कर लिया, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट वो होता है एटीट्यूड वहां पे, और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, ठीक है ना, ये छोटी छोटी चीजें, सोच जो अपनी होती है, ये दृष्टिकोण जो अपना होता है, वो वास्तव में बड़ी बड़ी जंग को जितवाने में क्या होता है, मददगार होता है। तो पॉजिटिव एटीट्यूड रखो हमेशा, बी पॉजिटिव, ठीक है ना बात। तो ये क्या हुआ, थैलेमस का ये रिम वाला पार्ट, तो सेम हाइट से वास्तव में सारे के सारे फ्लोरल होल्स क्या होते हैं, राइज होते हैं, तो ओवरी हाफ इंफीरियर इस केस में हो जाती है। कोई दिक्कत है बच्चों? और समझ में आ गई ना बात यहाँ पे? तो ये कैलिक्स है, ये कैलिक्स, ये कोरोला, ये एंड्रोसियम, तो रेस्ट ऑफ फ्लोरल होल वास्तव में इसकी रिम वाले पार्ट से, ये, ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ये क्या है, रिम है। तो ऑलमोस्ट सेम हाइट से वास्तव में क्या होता है, ये भी फ्लावर उसी को का ही दे रखा है, दो फ्लावर का वो बता रखा है आपको डायग्राम, ठीक है ना। तो एक एक करके अब देखो जरा इसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन क्लियर है। Gynoecium is situated in the centre, gynoecium तो सेंटर में सिचुएटेड है कि नहीं, सेंटर में बिल्कुल बीचों बीच में गाइनोसियम सिचुएटेड, ओवरी वाला पार्ट आ रहा है, ठीक है ना। And other parts calyx, corolla and androecium of the flower are located on the rim of the thalamus almost at the same level, ठीक है ना, almost at the same level, rim से निकलते हैं, सेम लेवल से राइज हो रहे हैं वास्तव में, ठीक है ना। और ओवरी कैसी होगी, ओवरी कैसी होगी भाई, हाफ इंफीरियर, ठीक है ना। तो ओवरी बताइए हाफ इंफीरियर, चलो पहले मैं इसको इरेज कर देता हूं, ओवरी हो जाएगी हाफ इंफीरियर, कोई दिक्कत, एनी प्रॉब्लम, हाँ, एनी दिक्कत? नो दिक्कत। तो एग्जाम्पल्स, और इसके एग्जाम्पल्स बच्चों तीन एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। इनके अलावा नहीं पूछे जा रहे, जो एनसीईआरटी ने दे रखे हैं एग्जाम्पल्स तो वैसे वो ही पूछे जाते हैं, ठीक है ना। कुछ जगह पे कॉन्सेप्ट्स के जरिए आप और दूसरे एग्जाम्पल्स भी अगर आ जाएंगे तो भी अपना काम चलेगा, बिंदास तरीके से चलेगा, ठीक है ना। तो इनके एग्जाम्पल्स हैं बच्चों प्लम, पीच और रोज, ठीक है ना। इसको चलो एक छोटा सा वैसे फंडा बता देता हूं आपको मैं, ठीक है ना, आ, कि जैसे perigynous को इस तरह से मैं लिखता हूं, है ना, perigynous flower, और perigynous में से ये प्लम, पीच, ठीक है ना, और आर का वास्तव में रोज, ठीक है ना। पी और आर वाले एग्जाम्पल्स हैं प्लम, पीच और रोज, ठीक है ना। तो देखते हैं, चलो इनको, इनका भी फंडा देखते हैं। तो देखिए जरा, प्लम, आलू बुखारा, जानते हो ना आलू बुखारा खाया है आपने, ठीक है। देखिए जरा, ये, ये वास्तव में इसका जो पार्ट रहा होगा, ओ सॉरी वो आ गया, पीच आ गया, चलो इसका पार्ट ये जो आया होगा ना, ये है ना, ये इसका ओवरी वाला पार्ट आया होगा, और यहां से कहीं से यहाँ रिम वाला पार्ट होगा, और यहां से वास्तव में क्या हो, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉर्न निकले होंगे। ये तो फ्रूट है, लेकिन फ्लावर की मैं, फ्लावर में ओवरी की मैं, मैं बात कर रहा हूँ, कहाँ से निकले होंगे रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉर्न। बाद में वही ओवरी वास्तव में क्या हुई होगी, उसी ने ग्रोथ ली हुई होगी। ये तो समझ में आता है ना कि क्या हो रहा है, क्या लफड़ा क्या होता है इसमें। लफड़ा ये होता है बच्चों इसमें कि जैसे मैं बात करूं कि ये जैसे स्टिग्मा, ये स्टाइल, और ये पूरा क्या होता है, ओवरी होता है। इसमें होते हैं वास्तव में, ठीक है ना, ये ओव्यूल्स जो प्लेसेंटा से अटैच होते हैं, ठीक है ना। और वास्तव में जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो स्टिग्मा और स्टाइल का तो कोई काम रहता नहीं, ठीक है ना। और ये वास्तव में पूरा की पूरा जो पार्ट होता है ये ओवरी मैच्योर होकर फ्रूट बनाती है, तो ये वाला पार्ट बनता है फ्रूट, और अपने आप ही उस फ्रूट के अंदर क्या आ जाते हैं, ठीक है ना, सीड्स आ जाते हैं, ओव्यूल मैच्योर होकर सीड बना देते हैं तब तक। क्लियर है पॉइंट? तो इस तरह का सीन बनता है। ये बाद में ग्रोथ ले लेता है तो प्रॉपर फ्रूट की जो साइज वगैरह, शेप वगैरह जो आ जाती है वो ढंग से बाद में आ जाती है, समझ रहे हो ना आपको। तो इस तरह का ही है प्लम, पीच, आड़ू, डू यू नो आड़ू, नॉट आलू, आड़ू, ठीक है ना, खाया होगा, ठीक है। तो ये भी इसी तरह का सीन है। इसके अलावा रोज का केस और बनता है, रोज का प्लांट रोज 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 प्रोड्यूस करता है। हाँ, क्या कॉन्सेप्ट है बताऊंगा मैं, ठीक है। ये वास्तव में क्या है, ये अरे इसका मतलब यार कंटिन्यूअस ब्रीडर है रोज का प्लांट, ठीक है ना। रोज का प्लांट रोज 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 प्रोड्यूस करता है, है ना, कंटिन्यूअस ब्रीडर होता है, ठीक है। तो ये रोज का केस यहाँ पे भी आप देख सकते हो अच्छे से, देखो जरा बच्चों, ये वास्तव में इसका ओवरी का ये वाला पार्ट और इसका बिल्कुल मिडिल पार्ट से ही रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहे हैं। ये ये रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल, ये कैलिक्स वाला पार्ट है, ठीक है ना, ये पेटल्स वाला जो पार्ट है ये कोरोला वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ये एंडोसियम आप देख पा रहे हो, ये एंडोसियम वाले पार्ट हो रहे हैं, ठीक है ना, और ये इसकी गाइनोसियम वाला पार्ट निकल रहा है। क्लियर पॉइंट? तो ये वास्तव में इसके मिडिल पार्ट से है। जैसे मैं आपको रोज दिखाई ही देता हूँ, चलो, हालांकि इसकी आ, हालत थोड़ी सी गंभीर हो चुकी है, ठीक है ना, रोज मैं लाया तो था लेकिन माहौल इसका थोड़ा सा बेचारे का गड़बड़ हो गया भाई, ठीक है ना। चलो मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। हाँ यस, हाँ दिख जाएगा, दिख रहा है क्या सही? थोड़ा सा कम जूम करूं, यस ठीक है। देखो जरा इसमें बच्चों ये रोज वाला पार्ट जो है ना, इसका अगर मैं हाफ पार्ट यहाँ से काटूं, ये तो समझ में आ रहा ना, ये इसके कैलिक्स वाला पार्ट है, ठीक है ना, ये पेटल्स वाला पार्ट है, ठीक है, और एंडोसियम में ये येलो येलो से जो आपको दिख रहे हैं एंडोसियम, और इसके बीच में यहाँ पे ये गाइनोसियम की ये स्टिग्मा वाले पार्ट है। इसको मैं अगर बीच में से यहाँ से काटूं आपको, ठीक है ना, यहाँ से अगर मैं इसको काटूं तो इसका हाफ पार्ट ये वाला पार्ट, अब देखना जरा, ये इसको काटने के बाद में बिल्कुल बीचों बीच वाले पार्ट से ही ये रिलीज होते हैं, ठीक है ना, ओवरी के रिम वाले पार्ट से, बीच वाले पार्ट से रिलीज होते हैं वास्तव में, बाकी रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल जो होते हैं वो एराइज होते हैं, ठीक है ना। तो ये वास्तव में half inferior ovary वाले होते हैं प्लम पीच और रोज, ठीक है। तो बढ़े आगे, एनी प्रॉब्लम? हैं तीसरे टाइप का फ्लावर जो आया है वो बच्चों आया है epigynous flower, ठीक है ना। अब एपी का मतलब क्या मैंने बताया ना, टर्मिनोलॉजी को पकड़ो यार, तो पकड़ो टर्मिनोलॉजी को, ये पकड़ी। एपी का मतलब क्या होता है? अबव होता है, ऊपर होता है, समझ रहे हो आप, अबव, ये क्या हुआ था, अबव होता है ऊपर, ठीक है ना, किसके ऊपर? गायनोसियम से ऊपर, गायनोसियम जी, गायनोसियम से ऊपर होता है। एनी प्रॉब्लम? ठीक है, इसका मतलब क्या है? डेफिनेशन बोलो यार, बोलो डेफिनेशन, मैं तो नहीं बताने वाला, बताओ खुद ही यार। फ्लावर आप देख रहे हो, डेफिनेशन तय करें, समझें, ठीक है। चलो यहीं से समझते हैं। ये देखना यार, ये ये थैलेमस था, थैलेमस ने आउटग्रोथ ले ली जबरदस्त वाली, हाँ अपग्रोथ ले ली मतलब, ठीक है ना, ऊपर की तरफ ग्रोथ ली और ऊपर की तरफ ग्रोथ करके इस पूरी ओवरी को, ओवरी को मैं दूसरे कलर से दिखा दूं, ये पूरी ओवरी को कौन से कलर से सही से दिखेगा आपको, यहाँ पे, चलो इस कलर से दिख, ओवरी ये रही, ये ओवरी थी जिसमें ये ओव्यूल है, येलो येलो कलर के दिख रहे हैं जिसमें, ठीक है ना, ये सारे सीड बनते हैं बाद, ठीक है। तो इसमें इस ओवरी को कंप्लीटली क्या कर लिया बच्चों, कवर कर लिया ऊपर की तरफ ग्रोथ करके थैलेमस ने, और उसी पे वहीं जाके क्या हो गया, ऊपर की तरफ जाके फ्यूज्ड हो गया, हो गया कि नहीं हो गया फ्यूज, ठीक है ना बात। और उस ऊपर वाले पार्ट से फिर कैलिक्स निकला, कोरोला निकला, कैलिक्स निकला, कोरोला निकला और एंड्रोसियम निकला। रेस्ट ऑफ फ्लोरल पार्ट ऊपर की तरफ से निकल रहे हैं, ओवरी किधर रह गई, ओवरी नीचे रह गई, बिलो ओवरी तो नीचे रह गई, तो ओवरी तो क्या बोलेंगे हम, inferior ovary. तो epigynous flower है लेकिन ओवरी कैसी है, inferior है। Rest of floral part ovary के ऊपर से निकल रहे हैं, ठीक है ना, तो ऊपर से निकल रहे हैं तो गाइनोसियम के ऊपर से निकल रहे हैं, इसलिए तो फ्लावर तो हो गया एपिगाइनस, ओवरी नीचे रह गई तो inferior ovary, ठीक है ना। और ये स्ट्रक्चर बन गई बच्चों कप लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है ना, cup like structure. By chance अगर इस तरह का जिक्र आ जाए, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कप लाइक स्ट्रक्चर बनती है जिन फ्लावर्स में, ठीक है ना, वो फ्लावर कौन से वाले होते हैं, तो वो एपिगाइनस वाले फ्लावर होते हैं, ठीक है ना। उनमें ओवरी कैसी रहती है, कैसे भी घुमा फिरा पूछ सकते हैं क्वेश्चन, तो ओवरी कैसी रहती है, तो ओवरी इनमें inferior होती है, समझ रहे बात को। तो डेफिनेशन बताओ, बताओ डेफिनेशन, डेफिनेशन आ रही है, the margin of thalamus grows upward, margin of thalamus grows upward, समझ में आई बात, ठीक है ना। ये एनक्लोजिंग द ओवरी, ओवरी को क्या कर दिया, एनक्लोज कर दिया। एनी प्रॉब्लम, एनी दिक्कत, नो दिक्कत, आगे बढ़ो, ठीक है ना। कंप्लीटली पूरी तरह से इसको क्लोज कर दिया, वो एनक्लोज किया जाता है। गेटिंग फ्यूज्ड विद इट, इसी के साथ क्या हो गया, फ्यूज हो गया, हो गया फ्यूज यहाँ पे हो गया साहब, ठीक है ना। The other parts of flower arise above the ovary, other parts जो फ्लावर के हैं वो ओवरी के ऊपर से क्या होते हैं, अराइज होते हैं। क्लियर है point. Hence the ovary is said to be inferior. Ovary कैसी बोली जाएगी इस केस में, inferior बोली जाएगी इस केस में ओवरी। Any problem, no problem, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल देख लें, एग्जाम्पल आ जाएंगे वही guava, cucumber, ray florets of sunflower, तीन एग्जाम्पल वापस इसके भी दे रखे हैं। तो देखिए जरा एक एक करके। गुआवा, अमरूद तो बढ़िया तरीके से आपने देखा है, शानदार वाला है ना। हाँ, तो गुआवा में देखना जरा, गुआवा में ये फ्रूट है, ये तो है फ्रूट, और इस फ्रूट के आगे, फ्रूट के ऊपर की ओर वास्तव में ये ब्लैक ब्लैक सा जो पार्ट दिख रहा है ये रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल का रेजिड्यू है। आ रहा है समझ में? इसका मतलब rest of floral whorl fruit के ऊपर है, फ्रूट के ऊपर रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल है। फ्रूट गया नीचे, फ्रूट गया नीचे तो फ्लावर में ये ओवरी थी, सास भी कभी बहू थी, ये ओवरी थी, ठीक है ना। ओवरी गई नीचे, इसका मतलब ओवरी तो कैसी हो गई, इंफीरियर, और फ्लावर हो गया एपीगाइनस। एनी प्रॉब्लम, एनी दिक्कत? नो दिक्कत, तो आगे बढ़े, ठीक है ना। देखना जरा, अमरूद को मैं बता देता हूं, चलो एक एक करके मैं बता ही देता हूं, ठीक है ना। अभी पहले मैं यहाँ पे समझा देता हूं, उसके बाद में दूसरा कवर ले, ले, कर लेंगे, ठीक है ना। ये सनफ्लावर वाला पार्ट है, रे फ्लोरेट्स ऑफ सनफ्लावर। ये रे फ्लोरेट्स एक होता है डिस्क फ्लोरेट, वो इधर दे रखा है, इसको अपन आगे डिस्कस करेंगे, आगे आ जाएगा, ठीक है ना बात, ये आगे आ जाएगा, ठीक। तो देखो जरा, ये तो डिस्क फ्लोरेट, रे फ्लोरेट के बारे में पढ़ना है। रे फ्लोरेट जो होता है ना वास्तव में ये बिल्कुल टंग शेप होता है, ठीक है ना, टंग शेप होता है, इसलिए इसकी बायलेटरल सिमेट्री होती है, आइसोबायलेटरल सिमेट्री, ठीक है ना बात, क्लियर है। जबकि इसकी रेडियल सिमेट्री होती है, ध्यान रखना। ये अपन डिस्कस करेंगे प्रॉपर, टेंशन मत लो, एक एक पार्ट को बिल्कुल खोल के रख देंगे, टेंशन मत लो, ठीक है ना। रटने नहीं दूंगा और ना ही एग्जाम में क्वेश्चन गलत होने देंगे, ठीक है ना, टेंशन मत लो, बिल्कुल बने रहो, दमदारी से जुटे रहो मेरे साथ आप, ठीक है। तो देखो जरा, ये येलो कलर का, तो ये तो क्या है, पेटल है, कोरोला है, ये वास्तव में इधर दिखा रहे हैं, ये स्टिग्मा दिखा रहे हैं, और ये जो देख रहे हो आप, ये पेपस, ये क्या लफड़ा है, तो ये जो फाइबर फाइबर से दिख रहे हैं आपके, ये इस तरह से ये फाइबर फाइबर दिख रहे हैं, ठीक है ना, ये वास्तव में क्या बोले जा रहे हैं, पेपस बोले जा रहे हैं। एंड पेपस, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बन रहा है, ट्रिपल स्टार मार्क मेरे शब्दों में, ठीक है ना, बोले तो तीन सितारा बिंदु, ये एक क्वेश्चन बनेगा। पेपस जो होता है वो वास्तव में वापस क्या है, ये है मॉडिफाइड, ये वापस क्या है भाई, मॉडिफाइड कैलिक्स। आ रहा है समझ में, ये क्या होता है, मॉडिफाइड कैलिक्स होता है पेपस, ध्यान रखना। और ये पेपस की वजह से पता है क्या होता है, जैसे ये पेटल तो झड़ जाते हैं, ठीक है ना, फर्टिलाइजेशन के बाद ये सब गायब हो जाएगा मामला, ठीक, केवल ओवरी फ्रूट बनेगी। और वास्तव में इनका जो फ्रूट का जो केस बनता है, जैसे गेंदे में बताऊंगा, मैरीगोल्ड में आप देख सकते हो, मैरीगोल्ड में प्रॉपर मैं अभी दिखाने जा रहा हूं, प्रैक्टिकल अप्रोच में बताऊंगा आपको। मैरीगोल्ड में बिल्कुल ब्लैक ब्लैक कलर का नीचे का ये वाला पार्ट जो होता है, जो उस इस तरह के इन्फ्लोरेसेंस पे अटैच होता है, हेड इन्फ्लोरेसेंस होता है इसका, ठीक है ना। तो ये थैलेमस जो होता है वो हेड लाइक थैलेमस पर अटैच होता है। ये ब्लैक ब्लैक कलर का यही वास्तव में ये ओवरी होता है, और इसमें ये जो होता है वो ऑरेंज कलर का पार्ट होता है, ये वाले पार्ट पेटल, ठीक है ना। और यहाँ पे होते हैं पेपस, मैं दूसरे कलर से आपको बता देता हूँ, यहाँ पे होते हैं pappus fibre fibre like. Clear point, कोई दिक्कत है? और स्टिग्मा वगैरह यहाँ साइड में बताई गई है, ठीक है। तो इस तरह से ये फ्लोरेट होता है, छोटा कंप्लीट सनफ्लावर, कंप्लीट मैरीगोल्ड वाला जो पार्ट है, ये देख रहे हो मैरीगोल्ड, ठीक है ना, दिखाऊंगा अभी मैं। ये कंप्लीट मैरीगोल्ड, ये फ्लावर नहीं है, ये गेंदे का फूल नहीं है, ये गेंदे का पूरा इन्फ्लोरेसेंस है। फ्लावर तो कौन सा है पता है? फ्लावर तो इसका एक पार्ट अगर मैं इसमें से निकाल रहा हूं तो ये एक पार्ट इसका फ्लावर है, लेकिन ये नन्ना सा फ्लावर है इसलिए इसको क्या नाम देते हैं, फ्लोरेट बोल देते हैं, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल जीभ जैसी शेप रखता है, ये रे फ्लोरेट है, ये भी इस तरह से, ठीक है ना। अच्छा सुनो, तो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, ये होते हैं मॉडिफाइड कैलिक्स। अब वास्तव में जब ये पेटल झड़ जाते हैं तब क्या होता है पता है, सीन, ये देखो ये पेटल झड़ जाते हैं तब सीन होता है कि ये पेपस जो है फाइबर वो इस तरह से काम करते हैं जैसा कि वास्तव में पूरा की पूरा पैराशूट बन जाए। तो ये पैराशूट मैकेनिज्म से थोड़ी सी हवा चलती है, पैराशूट मैकेनिज्म से ये वास्तव में डिस्पर्स कर देते हैं इनके फ्रूट्स को, ठीक है ना। ये फ्रूट डिस्पर्सन का इनका तरीका है बड़ा शानदार वाला, पैराशूट मैकेनिज्म के थ्रू फ्रूट डिस्पर्सन हो रहा है, पैराशूट शानदार तरीके से, वाह, ठीक है ना बात। तो कहीं पे भी इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये वास्तव में सनफ्लावर रेफ्लोरेट का है, उसमें भी बच्चों क्या हो रहा है देखना जरा, ये ओवरी वाला पार्ट आप बता रहे हो, ये ओवरी वाला पार्ट है और उनके ऊपर से रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल, ये कैलिक्स वाला पार्ट आ गया पेपस, ये पेटल वाला पार्ट आ गया, तो उनके ऊपर से निकल रहे हैं, ठीक है ना। तो ओवरी कहाँ रह गई, नीचे, inferior ovary है और epigynous flower का केस बनता है। तीसरा जो है वो कौन सा आ गया बच्चों, तीसरा आ गया है कुकुम्बर। अच्छा इसी के ऊपर आ गया यार ये, चलो तीसरा कुकुम्बर, कुकुम्बर का देखना जरा, कुकुम्बर ये पूरा का पूरा फ्रूट है और उसके नीचे क्या निकल रहा है, इसके नीचे रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहा है, ठीक है ना। इसके नीचे निकल रहा है रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल निकल रहा है, इसका मतलब ये दिख रहा है ना येलो येलो कलर का, अभी मैं दिखाऊंगा, अभी मैं दिखाऊंगा एक एक करके, रख रखा है मैंने खीरा, टेंशन मत लो, ठीक है ना बात। तो अभी एक एक करके इनको प्रैक्टिकल अप्रोच में देखेंगे। तो ये इसका मतलब ओवरी गई नीचे, मतलब फ्रूट गया नीचे, ओवरी गई नीचे, इसका मतलब है कि ओवरी तो कैसी है, inferior है, और फ्लावर कैसा है, epigynous flower है। अब एक एक करके अपन देखते हैं। चलो कहाँ से स्टार्ट करूंगा जल्दी से बता दो, यहां से स्टार्ट करता हूं, खीरे से ही स्टार्ट कर देता हूं। चलो तो खीरे में थोड़ा सा मेरे को जूम करना पड़ेगा वापस से, ठीक है ना, जूम कर देता हूं ताकि आपको प्रॉपर दिख जाए ये चीजें।
यस, जादू, ये रिमोट का जादू है बच्चों, ठीक है ना बात। हाँ, तो देखो जरा, ये वाला पार्ट यहां से अटैच रहता है ऐसे, ये ऐसे अटैच रहता है, क्लियर पॉइंट, ऐसे अटैच रहता है। और इसके यहाँ पे ऊपर की तरफ ये वास्तव में जो फ्लावर से दिखता है ना, बिल्कुल ताजा, उसमें बिल्कुल फ्लावर सा दिखता है, येलो येलो इस कलर का, ठीक है ना। इसका मतलब है रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल इस पूरे फ्रूट के ऊपर की ओर है। फ्रूट गया नीचे, फ्रूट गया नीचे तो फ्लावर में ओवरी गई नीचे, ओवरी इंफीरियर और फ्लावर epigynous. एनी प्रॉब्लम? तो ये खीरा अब खा सकते हो, ऐसे देखना है पहले, समझ रहा तू? अब खा सकते हो, उसमें भी अब काट के और देखना है, उससे अपन अगला कॉन्सेप्ट उठाएंगे morphology का ही, दमदार कॉन्सेप्ट उठाएंगे, बहुत जबरदस्त वाला कॉन्सेप्ट उठाएंगे, वो भी शानदार वाला कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है ना। तो खाने से पहले देखना बनता है, कॉन्सेप्ट निकालने हैं, ठीक है ना, फिर खा जाना, कोई दिक्कत। तो, अ, चलो अब मारो गोली एनसीईआरटी को। अब मैं थोड़ा सा पहले पॉइंट डिस्कस कर लेता हूं एक बार आपके साथ, ठीक है। और एक साथ अपन जो मैंने बोला था ढेर सारे कॉन्सेप्ट्स, ढेर सारे एग्जाम्पल्स को एक साथ कवर करते हैं, ठीक। तो फंडा समझो, पहले तो ये कॉन्सेप्ट्स तो क्लियर हो ही गए थे। जितने भी एनसीईआरटी ने अपन को फैमिलीज दे रखी हैं, तीन फैमिली का डिस्क्रिप्शन दे रखा, क्रूसीफेरी को मैं और काउंट कर रहा हूं, मालवेसी जिसने टांग फंसा रखी उसको भी मैं काउंट कर रहा हूं। सारी की सारी फैमिलीज में hypogynous flower है। कौन से? सारी की सारी फैमिलीज में hypogynous flower है। कोई दिक्कत है? तो इसका मतलब है कि अपन के जो फ्लावर्स हैं वो सारे के सारे, मतलब जो भी एग्जाम्पल आ गया एनसीईआरटी का, कोई भी एग्जाम्पल उन फैमिलीज से अगर आ गया तो सबको कौन सा बोलना है? hypogynous flower बोलना है, ठीक है ना। क्या बोल रहा हूं, क्या बोल रहा हूं भाई, क्या बोल रहा हूं? All the given families in NCERT, feed कर लो, लॉन्ग टर्म मेमोरी में जानी चाहिए, कहीं पे भी मात नहीं खा सकते, ठीक है ना। इन एनसीईआरटी कौन कौन सी, कौन कौन सी भाई? फैबेसी, सोलेनेसी, लिलिएसी, ये तो तीन एनसीईआरटी की हैं, प्लस टू एक्स्ट्रा कौन सी है जो याद रखनी होंगी अपन को? क्रूसीफेरी जिसको अपन दूसरा और क्या नाम देते हैं बच्चों, ब्रेसिकेसी, ठीक है ना, ब्रेसिकेसी, ठीक है ना। इसके अलावा एक और है मालवेसी। इन सब में कौन सा फ्लावर होता है? hypogynous flower होता है। आ रही है बात समझ में? एनी प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? हो जाएगा क्लियर? तो एक साथ एक ही शॉट में सारे एग्जाम्पल्स फिनिश, ठीक है ना। रिलेट कर दो फैबेसी को मटर से रिलेट कर दो। यार मटर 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 लाया था मैं, हाँ काफी सूख सी गई है, ये देखना मटर में, ये मटर में भी देखो जरा फंडा है। मटर में अगर मैं वापस इसको थोड़ा सा जूम और कर दूं तो मटर और दिख जाएगी आपको। मटर और दिखा देता हूं जल्दी से, ठीक है ना, जल्दी से zoom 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 zoom, yes, हाँ क्लियर हुआ। देखना है, ये देख रहे हो green green leaf like structure है। मटर गई ऊपर, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल नीचे है, hypogynous flower हुआ, हाँ नीचे से निकल रहे हैं, मटर गई ऊपर, superior ovary है, hypogynous flower हुआ। अभी तो इतना सही पता चल जाएगा, बाद में और देखेंगे आगे कॉन्सेप्ट मटर के वापस से। क्लियर है फंडा? तो कैसा हो गया, hypogynous flower हुआ। पूरी फैबेसी को रिलेट कर दो, फैबेसी फैमिली को रिलेट कर दो मटर से, एनी प्रॉब्लम, ठीक है ना। तो फैबेसी फैमिली मटर से रिलेट कर दी, ठीक है। इसके अलावा सोलेनेसी फैमिली टमाटर मिर्च से, बैंगन से रिलेट कर दो, धतूरे से रिलेट कर दो, लिलिएसी फैमिली को प्याज से रिलेट कर दो, लहसुन से रिलेट कर दो, ठीक है ना। क्रूसीफेरी फैमिली को सरसों से रिलेट कर दो बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। मूली भी इसी का ही एग्जाम्पल बनता है। मालवेसी फैमिली को चाइना रोज या भिंडी से रिलेट कर दो, एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस, ठीक है ना, भिंडी से रिलेट कर दो, या फिर लेडी फिंगर से रिलेट कर सकते हो आप। समझ रहे हो बात को? कोई दिक्कत है? एनी प्रॉब्लम? और देखो जरा, अब चलो एक दूसरे एग्जाम्पल्स में आपसे पूछता हूं, पोमेग्रेनेट में hypogynous flower है कि epigynous flower है, बताओ। पोमेग्रेनेट में, हाँ बताओ बताओ, पोमेग्रेनेट में hypogynous flower है कि epigynous flower है? अरे पोमेग्रेनेट में सिर पे ताज होता है, ठीक है ना बात, बिल्कुल। और क्राउन जो होता है वो ऊपर होगा कि नीचे की तरफ होगा? हाँ ऊपर होता है ना, तो ऊपर क्राउन है रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल को प्रेजेंट करता है, ओवरी गई नीचे, इसका मतलब epigynous flower होगा, और inferior क्या होगी, ओवरी होगी। बनाना में बताना जरा, बनाना में केस क्या बनेगा? बनाना में भी तो काला काला सा चक्र सा लगा रहता है ना आगे, हाँ बनाना देखा है ना, काला काला चक्र सा लगा रहता है, इसका मतलब रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल ऊपर है और फ्रूट गया, बनाना फ्रूट गया नीचे, फ्रूट गया नीचे बोले तो ओवरी गई नीचे, ओवरी गई नीचे, इसका मतलब तो कौन सा है, inferior तो ओवरी है, और epigynous क्या हो जाएगा, वो फ्लावर हो जाएगा। बताओ सपोटा चीकू में क्या होगा, बताओ खुद ही, चीकू में क्या होगा? हाँ क्या होगा भाई, नहीं पता। चीकू का सीन देखा है? देखा है?
यस, ये देखो कितनी मशक्कत की होगी आपके लिए, आप समझ सकते हो। ये रहा चीकू, हाँ प्लांट में से मॉर्निंग वॉक में तोड़ के लाया हूँ, जबरदस्त वाला, है ना। ये देखो अब इस चीकू में ये वाला पार्ट आप देख रहे हो, इस चीकू का यहाँ पे कुछ दिख रहे हैं, ये इसमें कुछ लगे हुए दिख रहे हैं ये पार्ट, है ना, पीछे लग रहे हैं, इसका मतलब चीकू गया ऊपर, ठीक है ना, सपोटा गया ऊपर, फ्रूट गया ऊपर, इसका मतलब ओवरी ऊपर, ओवरी सुपीरियर, ठीक है ना, ओवरी सुपीरियर। और फ्लावर कैसा होगा, hypogynous flower होगा। एनी प्रॉब्लम? पीछे दिख रहे हैं ना, ये देखो पीछे क्लियर कट दिख रहे हैं ये, है ना, ये देखो पीछे दिख रहे हैं ना, इसका मतलब चीकू ऊपर की तरफ है, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल नीचे की तरफ है। एनी प्रॉब्लम? तो कैसे भी आ जाओ यार एग्जाम्पल्स, कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए मेरे हिसाब से तो। अब मैं बात कर रहा हूं जो वो दो क्वेश्चन थे, जो दो क्वेश्चन थे neet 2020 के जो इस साल आए हैं, ठीक है ना, उनको डिस्कस करने का टाइम है। अब आप हवा में उड़ाओगे वही क्वेश्चन, अब मैं बिल्कुल टाइम नहीं देने वाला हूं, क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर आ जाना चाहिए मेरे पास, ठीक है ना, तो, तो समझूंगा कि अपनी मेहनत सफल हुई है कुछ और rattafication पूरी तरह से खत्म हुआ है। तो देखो जरा क्वेश्चन था रे फ्लोरेट्स है, रे फ्लोरेट्स एग्जाम्पल कहाँ सेट हुआ था, बस कॉन्सेप्ट्स के साथ वो दिमाग में आना है कोई सा ही। रे फ्लोरेट्स का क्या मैटर था, रे फ्लोरेट्स का मैटर था कि ओवरी के ऊपर वही पेपस दिखता था, ठीक है ना बात। ओवरी के ऊपर मतलब ओवरी का ही नीचे inferior ovary है तो मतलब epigynous flower, epigynous flower में ओवरी, ओवरी कैसी हो गई, inferior ovary हो जाएगी। कोई सा क्वेश्चन पूछा रे फ्लोरेट्स है, क्या पूछ रहा है, फ्लावर पूछ रहा है कि ओवरी पूछ रहा है, देखते हैं चलो। ऑप्शन पहला half inferior ovary, half inferior, half का केस तो किसमें आता है, पेरीगाइनस में आता है, गलत, ठीक है ना। Inferior ovary, ovary inferior, ray florets of sunflower कैसा होता है रे फ्लोरेट्स का केस, रे फ्लोरेट्स मैंने बताया था, जैसे चलो एक और है, अरे यार ये देखो, ये जैसे सनफ्लावर तो नहीं है लेकिन ये मैरीगोल्ड का केस बनता है। और इस मैरीगोल्ड में देखो आप, ये देख रहे हो ना, ये जो आप ये वाइट वाइट से जो बाद में ब्लैक हो जाते हैं, ब्रैक्ट का हॉल्ड होता है, ब्रैक्ट का हॉल्ड, ठीक है ना, ग्रीन पूरा पार्ट जो होता है इन्वोल्यूशन होता है। और इसमें ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ये पूरा की पूरा ओवरी वाला पार्ट है जो बाद में फ्रूट बनता है। इन्हीं को तो अपन, इन्हीं को तो बोते हैं, काला काला पड़ जाता है बाद में, ठीक है ना, इन्हीं को बोते हैं, छोटे छोटे लंबे लंबे से होते हैं ना, कैसा होता है चलो मैं बताता हूं, आप देखना जरा, इस तरह का होता है। और यहाँ पे छोटे छोटे से व्हाइट कलर के फाइबर जैसे वो दिखते हैं अपन को, रेसे जैसे, those are called pappus, ये पेपस होते हैं, ठीक है ना। पैरासूट मैकेनिज्म से अभी बताया, पैरासूट मैकेनिज्म से वास्तव में क्या करते हैं, इनको फ्रूट का डिस्पर्सन कर देते हैं, इस मैकेनिज्म को बोलते हैं पैरासूट मैकेनिज्म, ठीक है ना, आप देख पा रहे हो। अच्छा, उसके बाद में जो ये आप देख रहे हो ये ऑरेंज कलर के, ये होते हैं पेटल्स बच्चों। तो पेटल्स ऐसा ही तो है मामला। आ रही है बात समझ में? ठीक है ना बात? तो पेटल्स बाद में झड़ जाते हैं, तो इसका मतलब ओवरी तो रहेगा ही नीचे और रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल कहाँ से कहाँ निकल रहे हैं? ओवरी के ऊपर से निकल रहे हैं। epigynous flower होगा कि नहीं होगा? तो मैरीगोल्ड वाली पूरी एस्ट्रेसी फैमिली का केस बताएं, पूरी एस्ट्रेसी फैमिली में ये कंडीशन आप बता सकते हो, ठीक है ना बात? कोई दिक्कत है तो रिलेट कर सकते हो, मतलब मैरीगोल्ड में, सनफ्लावर में, ठीक है ना। तो रे फ्लोरेट्स ऑफ सनफ्लावर का केस जो बन जाता है ये इसी का केस बनेगा। मैरीगोल्ड भी आप दे सकते हो आंसर, ठीक है। तो ये मैं समझता हूँ समझ में बहुत अच्छे से कवर कर गए हो गए आप। तो inferior ovary बनेगी तो आंसर कौन सा गया? Ray florets of sunflower, epigynous flower है, फ्लावर पूछ लेता तो भी सही था, ठीक है ना। या फिर ओवरी पूछा है तो ओवरी कैसी हो जाएगी भाई? epigynous flower में ओवरी कैसी हो जाएगी? inferior, तो आंसर कौन सा चला गया? inferior आंसर चला गया, सही है ना बात। और वैसे ऑप्शन और कौन से थे? superior ovary का कौन ऑप्शन था? hypogynous ovary, hypogynous ovary नहीं होती, हाइपोगाइनस तो फ्लावर होता है। क्लियर है भाई पॉइंट? दूसरा क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट से, दूसरा क्वेश्चन neet 2020 का, the ovary is half inferior, किसमें है ovary half inferior? Direct answer तो बिना ऑप्शन के बताओ। half inferior perigynous flower में, perigynous flower कोई सा भी आ जाएगा, आंसर जाएगा कि नहीं जाएगा? perigynous flower के एग्जाम्पल कौन से थे? पी पी आर वाले, प्लम, पीच और रोज, ठीक है ना। देखते हैं कौन सा, प्लम पहला ही आया, गया आंसर, पहला ही आंसर जाएगा कि नहीं जाएगा बता दो। अब दूसरे ऑप्शन पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़नी चाहिए मेरे हिसाब से तो, ठीक है ना। ब्रिंजल मस्टर्ड, ब्रिंजल मस्टर्ड में कैसे होते हैं? ये हाइपोगाइनस का केस बनता है, सनफ्लावर के केस में epigynous का केस बन जाएगा, ठीक है ना। प्लम गया half inferior ovary के लिए। क्लियर है भाई पॉइंट, समझ में आ गई बात, ठीक है। अब एक लास्ट छोटा सा मैं कॉन्सेप्ट और बता देता हूं, और इस के आज के video lecture को मैं समझता हूं कि मजे आए होंगे आपको, एंजॉय किया होगा आपने और अच्छे से कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। जिनको morphology में बहुत समस्या होती है उनके लिए बिल्कुल रामबाण साबित होगा ये, मेरे बिल्कुल फैक्ट है, ठीक है ना। आप अच्छे से समझें इन चीज़ों को, प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ पूरा मैंने आपको बताया है। तो बच्चों देखो जरा, तीन तरह के जो फ्लावर होते थे, मैं इसको ऐसे ले लेता हूं एक बार जल्दी से। ये तीन तरह के जो फ्लावर थे, ठीक है ना। <clears throat> hypogynous flower, गायनोसियम के नीचे से रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉर्न निकलते हैं, तो ओवरी कैसी थी? superior, ठीक है ना। पता कैसे डिनोट करते हैं इसको? इसको डिनोट किया जाता है बच्चों गायनोसियम को तो जी से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। और रेस्ट ऑफ फ्लोरल पार्ट इसके हाइपो नीचे से निकलते हैं, तो रेस्ट ऑफ फ्लोरल पार्ट के लिए लगा देते हैं लाइन, तो इसको ऐसे डिनोट करते हैं। आ रही है बात समझ में, कोई दिक्कत? perigynous flower, पेरी मतलब पेरीफेरी, सेम हाइट से निकलते हैं, ओवरी ना तो ऊपर है ना नीचे है, मतलब half inferior का केस बनता है ओवरी का। तो गायनोसियम से तो जी से रिप्रेजेंट तो करेंगे ही, लेकिन रेस्ट ऑफ फ्लोरल पार्ट इसके बीच में से निकालो, ठीक है ना। ये सिंबल होता है perigynous flower का, या फिर वास्तव में half inferior ovary का। आ रहा है समझ में? epigynous flower का सिंबल बता दो मेरे को जल्दी से, कैसा बनेगा, बना सकते हो कि नहीं बना सकते? जी से तो गाइनोसियम बन गया, एपीगाइनस मतलब रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल ऊपर से निकलेंगे, इसका मतलब गाइनोसियम के ऊपर से निकाल दो, तो ये लाइन जो है ये वास्तव में लाइन क्या है, रेस्ट ऑफ फ्लोरल हॉल की पोजीशन को बता रहा है गाइनोसियम के रिस्पेक्ट में। देखो सिंबल भी वही सीन बन रहा है, कोई समस्या यहाँ पे? और अब मैं बात करता हूं एक सबसे लीस्ट, ठीक है ना, लास्ट बट नॉट लीस्ट का फॉर्म है जो सबसे दमदार मैं बात बोल रहा बोलने जा रहा हूं, वो ये है जिसमें एक साथ पचासों एग्जाम्पल आपको इस कॉन्सेप्ट के साथ अटैच करवा रहा हूं मैं, ठीक है ना। जो भी एनसीईआरटी ने अपन को डिस्क्रिप्शन दे रखा है तीन फैमिली का, फैबेसी, सोलेनेसी और लिलिएसी, ठीक है ना, along with Cruciferae, along with Malvaceae, पांच फैमिली के दम पे पूरी morphology होती है बच्चों, इन्हीं फैमिली के इर्द गिर्द घूमती है पूरी morphology, ध्यान रखना क्या क्या बोला है, फैबेसी, सोलेनेसी, लिलिएसी, ठीक है ना, क्रूसीफेरी और मालवेसी, ठीक है ना। मालवेसी चाइना रोज से रिलेट कर दो, मालवेसी को भिंडी से रिलेट कर दो, ठीक है ना, क्रूसीफेरी को सरसों से रिलेट कर दो, मटर से रिलेट कर दो, फैबेसी को बैंगन टमाटर मिर्च से रिलेट कर दो, सोलेनेसी को, लिलिएसी को प्याज से रिलेट कर दो, ठीक है ना, क्लियर है भाई पॉइंट, लहसुन से रिलेट कर दो लिलिएसी को। तो ये ये पांच फैमिली के इर्द गिर्द है पूरी morphology, ध्यान रखना बच्चों। और इन पांचों की पांचों फैमिली में जो फ्लावर हैं वो hypogynous flower हैं। इन पांचों की पांचों फैमिली में ये वाला मामला चल रहा है आपका hypogynous flower का, ठीक है ना, ये सिंबल चल रहा है पूरा की पूरा। क्लियर पॉइंट, कोई दिक्कत नहीं है। अब जितने भी एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने इनके दे रखे हैं सबको रिलेट कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि चिली पूछ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि अश्वगंधा पूछ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि टोबैको पूछ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि वास्तव में एस्पेरेगस पूछा जा रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि अनियन पूछा जा रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि वास्तव में सनहेम्प पूछा जा रहा है, ठीक है ना। बिंदास तरीके से आंसर दो, hypogynous flower जो भी फैमिली आपको आप दे रखी है, ठीक है ना, सारी hypogynous flower वाली फैमिली है, कोई प्रॉब्लम, ठीक है ना। तो मैं समझता हूं बहुत अच्छे से आपके समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह से जबरदस्त तरीके से बिल्कुल माहौल बनाते हुए अपन शानदार तरीके से इसको कवर करेंगे। biology में रटने का कुछ भी नहीं छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ रटना मना है, ठीक है ना। So no rattafication, only concepts in biology. मिलते हैं अगले video lecture में। थैंक यू, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।